फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे प्रत्वी के वारे में उस प्रत्वी के वारे में जिस पर हम रहते हैं क्या आपको पता है कि प्रत्वी उपर से देखने पर कैसी है अंदर से देखने पर कैसी है वो ठोस है, मुलायम है, कठोर है तो फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे प्रत्वी के आंतरिक सरचना के उपर अर्बो वर्ष पहले प्रत्वी की उत्पत्ती गरम गैस वे धूल के कणों से हुई थी यानि जो प्रत्वी है प्रत्वी की उत्पत्ती हुई थी गरम गैस और धूल के कणों से हमारे प्रत्वी यानि कई अरवों वर्ष पहले जब उत्पत्ती हुई थी प्रत्वी की तब यह प्रत्वी एक धहकते हुए अंगार के भाती थी धहकते हुए अंगार के भाती मतलब यह एक बहुत जादा गरम थी जिस पर कोई नहीं रह सकता था करोड़ों वर्ष बाद प्रत्वी का वायो मंदल बना यानि वायू वगेरा आई फ्रेंड्स जिसे हम एट्मोस्फेयर भी कहते हैं फिर घंगोर वर्षा के फल सरूप दीरे दीरे तत्वी के उपर परत ठंडी हुई जिसे आज हम सोयल कहते हैं इसका हिंदी में मतलब है मिट्टी लेकिन फ्रेंड्स प्रत्वी आज भी उतनी ही करम हैं अंदर से धहकते हुए गोले की तरह फ्रेंड्स सोचिए अगर प्रत्वी ठंडी न होती तो क्या होता प्रत्वी का धरातल उचे नीचा है बड़े बड़े गर्तो में पानी भरा है जिनने हम समुन्द्र कहते हैं फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं प्रत्वी की आंतरिक सरचना के उपर एक पत्ली ठोस परत प्रत्वी को बाहर से घेरे हुए है एक परत को भूपरपरटी कहते हैं भूपरपरटी की मोटाई विबिन इस्थानों पर अलग-अलग होती है भूपरपरटी या क्रस्थ प्रत्वी की सबसे उप्री चट्टानी स्थै है जिस पर हम रहते हैं फ्रेंड्स इस उप्री परत्की रचना अनेक तत्वों से मिलकर हुई है प्रत्वी की भूपरपर्टी पर प्रचुरता से पाई जाने वाले स्थल मंडल के कुछ तत्व हैं जैसे ऑक्सिजन, सिलिकॉन यानि बालू, अल्यूमीनियम और लोहा फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं प्रत्वी की आन्तुरिक परतों के बारे में फर्स्ट, सियल सियल का अर्थ होता है सिलिका तथा अल्यूमीनियम यह परत सिलिका तथा अल्यूमीनियम का मिश्रन होती है इसलिए इसको सियल कहा जाता है भूपरस्ट पर महादीपो का निर्माण सिलिका-M-Aluminium प्रधारतों से ही हुआ है फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं सीमा के अवार में स्यार परत के नीचे सीमा परत है इसमें सिलिका तथा मैगनिशियम की प्रधानता पाई जाती है इसलिए इसे सीमा के नाम से जानते हैं इस परत को निचला मेटल भी कहते हैं फ्रेंट्स अब हम बात करते हैं नीफे के बारे में यह परत प्रथवी के सबसे नीचे के इंद्रे में पाई जाती है जिसे क्रोड नाम से जानते हैं यह परत मुख्यत निकेल तथा लोहा जैसी भारी धातों से बनी है इसलिए इसे नीफे नाम से जाना जाता है उच्छ तापमान और भारी दवाब के कारण यह परत गाड़े वै तरल अवस्था में पाई जाती है इस क्रोड के दो भाग है प्रत्वी की ब्रू परपर्टी के प्रदार्थों को शेल या चट्टान कहते हैं शेल पत्थर की तरह का ठोर भी हो सकती है तथा मिट्टी और रेत के समान मुलायम भी हो सकती है फ्रेंड्स आज के एपिसोड हम यहीं पर रेंट करते हैं अगर आपको अपिसोड पसंद आया हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे और हाँ हम अपको एक और चीज़ आजाते हैं हम फ्रेंड्स नेक्स्ट एपिसोड में वीडियो बनाएंगे शेल के प्रकार के उपर तब तक के लिए, have a nice day, bye bye